एक साल पहले ही कोरोना से बचाव करते हुए वैक्सीन का इंतजार करते हुए निकल चुका है। हाल में ही वैक्सीन तैयार होने की खुशखबरी भी आई थी और हमने कुछ वक्त के लिए राहत की सांस ली थी, मगर साल खत्म होते होते एक और बवंडर आ गया है। coronavirus का जो नया म्यूटेशन UK में पाया गया था, जिसे लेकर डॉक्टर्स ये कह रहे हैं कि वो 70% ज्यादा खतरनाक है, उसके केस भी बीते कुछ दिनों से भारत में आने लगे हैं। देश में अब तक नए स्ट्रेन वाले कोविड के 20 मरीज मिल चुके हैं। मंगलवार तक इनकी संख्या बस 6 थी, मगर 14 और केस कल सामने आने के बाद ये संख्या बढ़कर 20 हो चुकी है। नए स्ट्रेन वाले कोरोना पॉजिटिव पाए जाने वाले लोग अलग-अलग राज्यों से हैं। ये नए केस कर्नाटका, दिल्ली, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल से आए हैं। जो 20 कोरोना पॉजिटिव लोग पाए गए हैं, उनमें से 4 दिल्ली से हैं। कल पश्चिम बंगाल में नए कोविड स्ट्रेन का पहला मामला सामने आया था। उत्तर प्रदेश में 1655 लोग UK से वापस लौटे थे, जिनमें से 1090 लोगों की टेस्टिंग की गई है। इनमें से एक 2 वर्षीय बच्ची कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में UK से लौटे 1655 लोगों में से 565 लोगों को टेस्टिंग के लिए कांटेक्ट करने की कोशिश की जा रही है, मगर उन सभी के मोबाइल फोन स्विच्ड ऑफ हैं। कोविड के नए स्ट्रेन का खतरा बिहार में भी आ रहा है। स्वास्थ्य समिति ने पटना के सदर अस्पताल समेत सभी अनुमंडलीय रेफरल अस्पतालों के अलावा शहरी एवं ग्रामीण प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों को ब्रिटेन से आए 92 यात्रियों की सूची देकर 24 घंटे में आरटीपीसीआर जांच करने का मंगलवार को निर्देश दिया है। लेकिन यहाँ चिंता का एक बड़ा विषय ये है कि इनमें से कुछ लोग जांच से भाग रहे हैं। कुछ ऐसे हैं जिन्होंने कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन ही गलत दी है, कुछ है जो जांच कराना ही नहीं चाहते। 92 में से 80 ऐसे यात्री हैं जो सीधे UK से आए हैं। जिला स्वास्थ्य समिति ने पटना के अस्पतालों में इन यात्रियों की सूची भी भेज दी है। उस सूची में यात्रियों की ट्रैवलिंग डिटेल्स के साथ-साथ उनके मोबाइल नंबर भी शामिल हैं। इसमें एक बात यह है कि किसी भी यात्री ने अपना पूरा पता दिया ही नहीं है। कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने पता पटना का दिया है, लेकिन वो झारखंड पहुंच चुके हैं। 37 ऐसे यात्री हैं जिन्होंने सिर्फ एक ही मोबाइल नंबर दिया है, बाकी सभी ने दो-दो मोबाइल नंबर दिए हैं। कई यात्री ऐसे हैं जो ये कह रहे हैं कि उनकी जांच दिल्ली एयरपोर्ट पर पहले ही हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की 24 घंटे की डेडलाइन के बावजूद ये लोग अभी तक जांच के लिए नहीं पहुंचे हैं। कुछ कह रहे हैं कि वो 1-2 दिन में जांच के लिए जाएंगे। लोगों की दोबारा कोरोना को लेकर ऐसी लापरवाही बहुत बड़ा चिंता का विषय है। पहले भी जब कोरोना ने देश में अपनी पकड़ बनाना शुरू किया था तो लोग जांच से ऐसे भाग रहे थे कि मानो वो कोरोना से नहीं बल्कि उसके इलाज से मर जाएंगे। हमने कई ऐसे केस देखे थे जिसमें मरीज अस्पताल से भाग गए थे। कुछ ऐसे भी थे जो अस्पताल से भाग अपने घर चले गए थे, लेकिन वहां उनकी मौत हो गई।
अगर इस बार भी ऐसी ही लापरवाही दोहराई गई तो फिर से देश में केस आसमान छूने लगेंगे। इसीलिए ये बहुत जरूरी है कि इस बार लोग जांच को नजरअंदाज करने वाली गलती ना दोहराएं। इस खबर में इतना ही। अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो Janta Junction के पेज को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप हमें YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारी टीम से Instagram और Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त जो जानकारी दिखाई दे रही है, आप उसकी मदद से डोनेशन के रूप में हम तक अपना सहयोग पहुंचा सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मैं हूं सौम्या राठी, कैमरे के पीछे है सृष्टि और आप देख रहे हैं Janta Junction.